Welcome to your own YouTube channel doubtbuster. आज हम बात करेंगे anti hypertensive drug. Anti hypertensive drug होता क्या है? हाइपरटेंशन को ट्रीट करने के लिए हम एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग का यूज करते हैं। और हाइपरटेंशन हाई ब्लड प्रेशर होता है जिसमें ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है और इससे चांसेस है कि हार्ट अटैक आ सकते हैं। तो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग में हम बात करेंगे राउल्फिया के बारे में। तो फर्स्ट पॉइंट है major drug source in Indian system of medicine. Rauwolfia Indian system of medicine का एक मेजर सोर्स है। सेकेंड पॉइंट है because of snake like shape it is known as sarpgandha. Snake like shape, सांप की तरह इसका शेप होने की वजह से इसे sarpgandha कहा जाता है। थर्ड पॉइंट है it is used in treatment of insanity. Insanity मतलब होता है पागलपन, एंड स्नेक बाइट यानी सांप के काटने पर। Since traditional time, traditional time यानी पुराने समय से ही इसका यूज पागलपन और सांप के काटने में होता रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है this drug came into limelight after the isolation of reserpine from roots. ये ड्रग लाइमलाइट यानी प्रचलन में तब आया जब इसके राउल्फिया के रूट्स से जब रिजर्पिन आइसोलेट किया गया। रिजर्पिन क्या है? रिजर्पिन एक तरह का एल्कलॉइड है। तो ये था इंट्रोडक्शन ऑफ राउल्फिया। अब बात करेंगे सिनोनिम्स ऑफ राउल्फिया। फर्स्ट है rauwolfia root. Rauwolfia root, root इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये इसका जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है वो रूट से मिलता है। नेक्स्ट है सर्पेंटाइना रूट। सरपेंट मीन्स होता है सांप, और इसका शेप सांप की वजह, सांप की तरह होने की वजह से इसे सर्पेंटाइना बोला जाता है। नेक्स्ट है छोटा चंद। इसको आम बोलचाल की भाषा में छोटा चंद बोला जाता है। नेक्स्ट है sarpgandha. इसके पिछले इंट्रोडक्शन में हमने पढ़ा था कि sarpgandha इसका नाम है वो सांप की शेप की वजह से आता है। नेक्स्ट है indian snake root. ये स्नेक की तरह होता है और जो कि ये इंडियन होने के कारण इसे indian snake root कहा जाता है। नेक्स्ट है biological source. Anti hypertensive drug reserpine का biological source है It consist of the dried roots and rhizomes of Rauwolfia serpentina belonging to family Apocynaceae. Roots, roots means होता है जड़ और राइजोम्स मतलब होता है अंडरग्राउंड स्टेम होते हैं जो कि इनके पास एबिलिटी होती है कि ये नया प्लांट विकसित कर सकते हैं। नेक्स्ट है geographical source. ये इनकी कल्टीवेशन कहाँ कहाँ होती है और ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। It is found in tropical regions. ये ट्रॉपिकल रीजन्स पे पाए जाते हैं, जैसे कि हो गया एशिया, अमेरिका और अफ्रीका में ये पाए जाते हैं। कॉमर्शियली ये प्रोड्यूस होते हैं इंडिया में, श्रीलंका में, म्यांमार में और थाईलैंड में ये कॉमर्शियली प्रोड्यूस होते हैं। In India it is cultivated in Uttar Pradesh, Bihar, Tamil Nadu, West Bengal, Gujarat. India में ये उत्तर प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल एंड गुजरात में ये इनकी खेती होती है। अब बात करेंगे मैक्रोस्कोपिक कैरेक्टर्स। फर्स्ट है colour. Root bark is greyish yellow to brown and wood is pale yellow colour. इसके जो रूट बार्क होते हैं वो greyish yellow to brown colour के होते हैं और इसकी जो लकड़ी होती है वो पेल येलो कलर की होती है। ऑर्डर, ये ऑर्डरलेस होता है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी गंध नहीं होती है। टेस्ट, टेस्ट इसका कैसा होता है? बिटर होता है, इसका टेस्ट कड़वा होता है। Size about ten to eighteen centimetre long and from one to three centimetre in diameter. ये तकरीबन 10 से 18 सेंटीमीटर लंबा होता है और इसका डायमीटर होता है वो 1 से 3 सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट है shape. Roots are cylindrical, slightly tapering and tortuous. इसके जो रूट्स होते हैं वो सिलेंड्रिकल होते हैं और स्लाइटली टैपरिंग यानी लंबा और पतला होते हैं। टॉर्टस, टॉर्टस मतलब होता है टेढ़े मेढ़े इसके शेप होते हैं। अब बात करेंगे chemical constituents के बारे में। Rauwolfia में तकरीबन 30 एल्केलॉइड्स पाए जाते हैं और इनके रूट्स में जो एल्केलॉइड्स पाए जाते हैं उनकी रेंजेस होती है 0.7 टू 3%। इसमें ये रेंज है कि इसी के बीच 0.7 से 3% तक इसमें एल्कलॉइड्स पाए जाते हैं। Rauwolfia में जो एल्कलॉइड्स पाए जाते हैं उनको क्लासिफाइड किया गया है indole alkaloid, indoline alkaloid, indolenine alkaloid, oxindole alkaloid, pseudo indoxy alkaloid.
Rauwolfia में जो इम्पोर्टेंट एल्कलॉइड है वो है रिजर्पिन। इसमें ajmalicine, oleoresin, phytosterol, fatty acid, unsaturated alcohol and sugar ये सभी भी पाए जाते हैं। अब बात करेंगे केमिकल टेस्ट। तो फर्स्ट है reserpine shows violet red colour when treated with solution of vanillin in acetic acid. Reserpine जो है वायलेट रेड कलर देता है जब उसको ट्रीट कराते हैं वैनिलिन सॉल्यूशन से इन एसिटिक एसिड। और सेकेंड मेथड है पाउडर्ड rauwolfia के लिए, ये पाउडर फॉर्म में है। When treated with sulphuric acid and paradimethyl amino benzaldehyde, तो ये क्या डेवलप करेगा? वायलेट रेड कलर। यानी पाउडर rauwolfia को जब हम सल्फ्यूरिक एसिड और पैराडाईमेथिल अमीनो बेंजल्डिहाइड से ट्रीट कराते हैं तो वायलेट रेड कलर डेवलप होता है। अब बात करेंगे यूजेस के बारे में। Rauwolfia have anti hypertensive activity. Rauwolfia के पास एंटी हाइपरटेंसिव एक्टिविटी होती है। Reserpine lowers the blood pressure. Rauwolfia में जो रिजर्पिन एल्कलॉइड प्रेजेंट होता है वो ब्लड प्रेशर को डिक्रीज करता है। It is used in anxiety condition and some neuropsychiatric disorder. Rauwolfia का यूज एंजाइटी कंडीशन यानी कि स्ट्रेस और टेंशन और सम न्यूरोसाइकेट्रिक डिसऑर्डर जैसे कि मेंटल इलनेस हो गया, इन सब डिजीज़ में हम यूज करते हैं rauwolfia का। Ajmalicine is uses in treatment of circulatory disease. Blood से रिलेटेड सर्कुलेटरी डिजीज जो होती हैं उनमें एजमालिसिन यूज होता है। It have less sedative property, और इसके पास लेस सेडेटिव प्रॉपर्टी होती है। Sedative means C N A depressant, जो कि सी एन एस को डिप्रेस करता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.